Very good morning to class 7th. How are you all? I hope you all are doing well. Class 7th ये इस चैप्टर का लास्ट लेसन है, ठीक है। ज़्यादा लंबा नहीं होगा ये लेक्चर, ठीक है। अब तक हमने क्या पढ़ा, ह्यूमन बीइंग्स के अंदर Respiration, यानी कि ह्यूमन बीइंग्स जो होते हैं वो सांस कैसे लेते हैं, लंग्स के थ्रू लेते हैं। तो हमने पूरा इनहेलेशन, एक्सहेलेशन पूरा प्रोसेस समझ लिया था। लेकिन ह्यूमन बीइंग्स के अलावा और भी तो ऑर्गेनिजम्स होते हैं, और भी एनिमल्स हैं, पानी में रहने वाले, हमारी तरह लैंड पे रहने वाले, उनके अंदर किस तरीके का Respiration होता है। फॉर एग्जाम्पल आप सोचो फिशेस कैसे Respiration करती हैं, फ्रॉग्स कैसे करते हैं, छोटे-छोटे जो अर्थवॉर्म्स होते हैं जो सॉइल के अंदर रहते हैं, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, वो कैसे Respiration करते हैं, राइट। तो ये सारी चीज़ें आएँगी ना माइंड में। तो हमारा नेक्स्ट टॉपिक यही है, Respiration इन अनदर एनिमल्स, और फिर पढ़ेंगे Respiration इन प्लांट्स। तो हेडिंग डाल लो, Respiration in other animals. तो अदर एनिमल्स, एनिमल्स भी दो कैटेगरी में हम यहाँ पे डिवाइड करेंगे, लैंड एनिमल्स और water animals, land animals and aquatic animals, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिख देती हूँ लैंड, लैंड एनिमल्स, ठीक है। तो लैंड एनिमल्स में जैसे कि एलिफेंट, टाइगर, लायन, ठीक है, जिराफ, हॉर्स, ठीक है, लायंस, ये कैसे एनिमल्स हैं, इनके पास लंग्स हैं, तो ये हमारी तरह ही बिल्कुल लंग्स से Respiration करेंगे, लंग्स के थ्रू ही सांस लेंगे ना, ठीक है। तो बहुत सारे ऐसे एनिमल्स होते हैं, आपकी बर्ड्स हो गई, वाइल्ड एनिमल्स हो गए, ये सब क्या करते हैं, बिल्कुल ह्यूमन बींग्स की तरह ही Respiration करते हैं। तो यहाँ पे आप पहले पॉइंट में यही लिख लो, in elephant, in elephants, lion, horses and dot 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 E T C, यानी कि डॉट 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 मतलब बहुत सारे ऑर्गेनिज्म आ सकते हैं, बहुत सारे एनिमल्स आ सकते हैं, राइट। रेस्पि-, do Respiration, या इधर लिखो do Respiration, do Respiration just like, just like human beings, ठीक है, बिल्कुल ह्यूमन बीइंग्स की तरह Respiration करते थे। किसके थ्रू? थ्रू थ्रू लंग्स, ठीक है, लंग्स के थ्रू, राइट, लंग्स के थ्रू Respiration करते हैं। अब लैंड एनिमल्स में ही और छोटे-छोटे ऑर्गेनिजम्स आ जाते हैं और छोटे-छोटे एनिमल्स आ जाते हैं। For example earthworm, cockroach, right, frogs. तो इनके अंदर Respiration कैसे होता है? तो आपके एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग आपके लिए तीन जो छोटे एनिमल्स हैं उनका दे रखा है, frog, earthworm and your frog, earthworm and cockroach के बारे में। क्लियर स्टूडेंट्स? ओके, तो हम सबसे पहले यहाँ पे पढ़ेंगे इन कॉकरोच, इन कॉकरोच, ठीक है। तो कॉकरोच के अंदर कैसे Respiration होगा? R O A C H. हाँ, तो स्टूडेंट्स कॉकरोच के अंदर कैसे Respiration होगा, यहाँ पे मैं आपको डायग्राम से समझाती हूँ, ठीक है। मैं यहाँ पे डायग्राम बना रही हूँ, कुछ इसी टाइप की शेप का होता है कॉकरोच, राइट। ये इसके एंटीनाज होते हैं, ठीक है। ये कॉकरोच है मेरा। तो स्टूडेंट्स कॉकरोच की जो बॉडी की लाइनिंग है, ये जो साइड्स हैं ये वाली, इसकी बॉडी की साइड्स पे कुछ छोटे-छोटे स्मॉल ओपनिंग्स प्रेजेंट होती हैं। क्या प्रेजेंट होती हैं? सपोज यहाँ से चालू होती हैं और ये छोटी-छोटी ओपनिंग्स हैं। इसकी बॉडी में हवा भर, भरने के लिए यहाँ पे छोटे-छोटे क्या हैं, ये ओपनिंग्स हैं। इन ओपनिंग्स को क्या बोलते हैं? स्पाइरेकल्स। क्या बोलते हैं इन ओपनिंग्स को? स्मॉल ओपनिंग्स क्या बोलते हैं? स्पाइरेकल, स्पाइरेकल्स, ठीक है। इन स्पाइरेकल्स के थ्रू हवा क्या करेगी? अंदर एंटर करेगी। इन छेद के थ्रू हवा एंटर कर जाती है इसकी बॉडी के अंदर। और इसकी बॉडी में एक जाल होता है, एक नेटवर्क होता है बहुत सारे ट्यूब्स का, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होगा, पूरी बॉडी में इस तरीके का नेटवर्क होता है इसकी बॉडी में, लाइक this, ठीक है। पूरी बॉडी के अंदर ऐसे नेटवर्क होता है, इसको हम बोलते हैं network, network of tubes, tubes. और इस नेटवर्क ऑफ ट्यूब्स को क्या बोलते हैं? ट्रैकिया।
क्या बोलते हैं इसको? ट्रैकिया। तो ये वर्ड इंपॉर्टेंट है। अगर आपको ये क्वेश्चन आता है कि कॉकरोच किस तरीके से Respiration करता है, तो आप लिखोगे वहाँ पे ट्रैकिया के थ्रू, ठीक है। ट्रैकिया के थ्रू Respiration होता है, क्योंकि बॉडी के अंदर Respiration कौन करा रहा है? ट्रैकिया करा रहा है ना। सिर्फ स्पाइरेकल्स के थ्रू तो हवा एंटर कर रही है, लेकिन Respiration का पार्ट कौन है? ट्रैकिया है, ठीक है। तो इनके स्मॉल जो पोर्स हैं इनके थ्रू हवा एंटर कर जाती है, ठीक है, और इस ट्यूब से ट्रैवल होती हुई पूरी बॉडी में हर एक सेल तक पहुँच जाती है, ठीक है, हर एक बॉडी पार्ट तक ऑक्सीजन पहुँच जाती है, ठीक है। तो ट्रैकिया के थ्रू जाती है। क्लियर? तो आप इसके अंदर लिखो फटाफट से, यहाँ पे लिखवा रही हूँ मैं। Cockroach have small openings, have small openings are known as, are known as spiracles, ठीक है, स्पाइरेकल्स बोलते हैं जिनको, ऐसी छोटी-छोटी ओपनिंग्स हैं, ठीक है। ये है मेरा पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट क्या है, इन्हीं स्पाइरेकल्स के थ्रू जो एयर है वो अंदर की साइड रश करेगी, तो आप लिखोगे air rushes through, through these openings, these openings, ठीक है, air rushes through these openings, और कहाँ जाएगी रश करके, एंटर करके, into, into network, network of tubes, bracket में लिख रही हूँ मैं यहाँ पे ट्रैकिया, ट्रैकिया, ठीक है, rushes through these openings into network of tubes, या फिर नेटवर्क ऑफ एयर ट्यूब्स भी लिख सकते हो, हवा वाली ट्यूब्स हैं ये, ठीक है, air tubes, trachea. Clear? Third point क्या हो सकता है? थर्ड पॉइंट लिखो। अब इसी ट्रैकिया के थ्रू ऑक्सीजन जो है, अब भाई सबको ऑक्सीजन चाहिए ना, चाहे वो छोटा सा ऑर्गेनिज्म हो, छोटा एनिमल हो या बड़ा एनिमल हो, सबको ऑक्सीजन चाहिए, ठीक है, तो सबको ऑक्सीजन चाहिए, तो आप लिखोगे थ्रू these tubes या फिर through Through trachea, through trachea oxygen reaches, reaches to each and every cell of the body and CO2 is removed through these tubes. ठीक है, जो ऑक्सीजन है वो इन्हीं ट्यूब्स के थ्रू हर एक सेल तक, to each and every cell पहुँच पाती है। और जो कार्बन डाइऑक्साइड, अब हम ऑक्सीजन लेते हैं कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं, वैसे ही कॉकरोच है, ऑक्सीजन लेता है कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ेगा तो कार्बन डाइऑक्साइड बाहर निकल जाएगी इन्हीं ट्यूब से, ऑक्सीजन इन्हीं ट्यूब से अंदर एंटर करती है। क्लियर स्टूडेंट्स? ये जो ट्रैकिया के थ्रू आपको अगर ये क्वेश्चन आता है कि, आ, what type of Respiration या फिर व्हाट, आ, ऐसे क्वेश्चन आए कि जो इंसेक्ट्स होते हैं वो किस तरीके से Respiration करते हैं, तो वहाँ पे ऑप्शन में हमेशा ट्रैकिया आएगा। जितने भी इंसेक्ट्स हैं, चाहे वो हाउस फ्लाई है, बटरफ्लाई है, आपके कॉकरोच हैं और लीच हैं छोटे मोटे, जितने भी इंसेक्ट्स हैं ये, ठीक है, सब किसके थ्रू Respiration करेंगे? ट्रैकिया के थ्रू, सारे इंसेक्ट्स, ठीक है। ट्रैकिया के थ्रू सिर्फ और सिर्फ इंसेक्ट्स Respiration करते हैं और कोई भी ऑर्गेनिज्म नहीं करता। सिर्फ इंसेक्ट्स ही हैं जो Respiration करेंगे थ्रू ट्रैकिया। तो आप यहाँ पे लिखो only insects do Respiration through trachea, ठीक है। सिर्फ और सिर्फ इंसेक्ट्स ही हैं जो ट्रैकिया के थ्रू Respiration करते हैं। क्लियर स्टूडेंट्स, समझ में आया है ये अच्छी तरीके से? ओके, तो कॉकरोच वाला पार्ट हमारा पूरा हो गया। अब आते हैं हम अर्थवॉर्म पे, ठीक है। हेडिंग डाल लो इन अर्थवॉर्म। इन Earthworm, earthworms, ठीक है। अर्थवॉर्म्स क्या होते हैं? फार्मर्स के फ्रेंड होते हैं, है ना। हमें ये जीके का क्वेश्चन आता था ना ये बचपन में कि earthworms, farmer of friend, farmer friend कौन है? अर्थवॉर्म्स है, ठीक है। तो अर्थवॉर्म तो मिट्टी के अंदर रहते हैं, तो ये Respiration कैसे करते हैं, सांस कैसे लेते हैं, इनको ऑक्सीजन कैसे मिलती है? तो आपने कभी अगर अर्थवॉर्म्स देखे हो तो आपको वो थोड़े ना चिकने चिकने से लगते हैं, स्लाइमी लेयर होती है, है ना। अगर कभी टच भी किए हो तो स्लाइमी सी लेयर होती है उनके चारों तरफ, ऐसे लगता है गीले गीले हो रहे हैं, पानी है उनकी स्किन पे, ठीक है। तो आप लिखो यहाँ पे earthworm do respiration, do respiration through, through moist skin. उनकी जो मॉइस्चर वाली स्किन होती है, गीली गीली जो स्किन होती है, उसके थ्रू Respiration करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पर आपको एक अर्थवॉर्म बना देती हूँ, ठीक है। अब इनका कोई नोज, माउथ ऐसा तो कोई स्ट्रक्चर होता नहीं है, ठीक है। तो अपनी स्किन के थ्रू, फॉर एग्जाम्पल हवा में यहाँ पे ऑक्सीजन है, ठीक है, ये ऑक्सीजन है, चारों तरफ हमारे सबके चारों तरफ ऑक्सीजन प्रेजेंट होती है। तो ऑक्सीजन क्या होता है, इनके जो मॉइस्चर होता है ना उसके अंदर डिजॉल्व हो जाता है, ठीक है। इनके ऊपर जो स्किन के ऊपर मॉइस्चर होता है उसमें डिजॉल्व होता है और वहाँ से अंदर चली जाती है ऑक्सीजन, ठीक है। तो अपनी जो मॉइस्चर वाली जो स्किन होती है उसके थ्रू एंटर कर जाती है ऑक्सीजन इनके अंदर, ठीक है। अब वो ऑक्सीजन चाहे वो सॉइल के अंदर प्रेजेंट हो थोड़ी बहुत, चाहे ये बाहर निकल के ऑक्सीजन ले, तो इसी तरीके से स्किन के थ्रू एंटर कर जाती है अंदर, ठीक है। हमारे अंदर क्यों नहीं होता ऐसा? हमारे चारों तरफ भी तो ऑक्सीजन है, लेकिन हमारे अंदर Respiration होगा तो हमारी बॉडी कैसी है, बहुत कॉम्प्लेक्स है, इतने सारे ऑर्गन्स है, हर किसी, अ, हर किसी तक नहीं पहुंच पाएगी ऑक्सीजन। हमारे अंदर इतनी सेल्स हैं, हम उसके कंपैरिजन में हम तो बहुत बड़े ऑर्गेनिज्म हैं, तो हमारे अंदर ये पॉसिबल नहीं है, ठीक है। इसलिए हम स्किन के थ्रू Respiration नहीं करते। हमारे पास स्पेशल ऑर्गन है, that is lungs. Clear, समझ में आया? नेक्स्ट डालो in frogs, in frogs, in frogs, ठीक है। फ्रॉग्स के अंदर कैसे Respiration होती है स्टूडेंट्स? फ्रॉग्स जो होते हैं ना वो दो तरीके से Respiration करते हैं। पहला, उनके अंदर लंग्स भी प्रेजेंट होते हैं। सेकंड, मॉइस्चर, अर्थवॉर्म की तरह अपनी स्किन के थ्रू भी Respiration करते हैं, ठीक है। क्योंकि फ्रॉग क्या है, पानी में और लैंड पे दोनों पे रहता है, ठीक है। तो आप लिखोगे frog Frog lives on land as well as as well as in water. तो वाटर में भी रहता है और लैंड पे भी रहता है, राइट right? तो जब वो लैंड पे होगा, when on land, तो किसके थ्रू Respiration करेगा? तो आप लिखोगे रेस्पायर थ्रू लंग्स। तो जब लैंड पे होगा तो लंग्स के थ्रू Respiration करेगा, और जब वाटर में होगा, when in water, तो आप लिखोगे रेस्पायर थ्रू मॉइस्ट स्किन, ठीक है। तो अपनी मॉइस्ट स्किन जो होगी वो भी थोड़ा सा गिलगिला सा लगता है अर्थवॉर्म की तरह ही, ठीक है। तो वो भी मॉइस्ट स्किन से Respiration करेगा। क्लियर स्टूडेंट्स, समझ में आया अभी तक? समझ में आया सारा कॉकरोच का, अर्थवॉर्म का, फ्रॉग्स का, ठीक है। अब ये तो थे सारे मोस्टली लैंड एनिमल्स की बात करी हमने, ठीक है, जो ज़मीन पे रहते हैं एनिमल्स। अब बारी आती है उन एनिमल्स की जो पानी में रहते हैं, एक्वेटिक एनिमल्स या फिर मरीन एनिमल्स बोल दो, राइट। तो हेडिंग डाल लो यहाँ पे एक्वेटिक एनिमल्स। अब तक लैंड एनिमल्स थे ना, अब आ जाएंगे आपके aquatic animals. Aquatic animals, aquatic animals कौन से होते हैं? वाटर एनिमल्स, यानी कि पानी में रहने वाले एनिमल्स। अब हमारे लिए ऑक्सीजन तो पूरी चारों तरफ एयर में है, ठीक है, लेकिन जो पानी में रहने वाले एनिमल्स हैं उनको ऑक्सीजन कहाँ से मिलती है? ये तो बाहर निकलते नहीं है, ठीक है, जो बिल्कुल ही अंदर समुद्र में रहते हैं, बहुत ही डीप, ठीक है। अब एक्वेटिक एनिमल्स कैसे हो सकते हैं? <clears throat> वो रिवर में भी मिल सकते हैं, पॉन्ड्स में भी हो सकते हैं, लेक्स में भी हो सकते हैं, ओशियंस में भी हो सकते हैं, राइट। क्लियर? और किस चीज़ में हो सकते हैं आपके? आपके घर में छोटा सा एक्वेरियम हो जिसमें फिशेस रखते हैं, छोटा सा फिश पॉट हो, ठीक है। तो सबको क्या चाहिए? ऑक्सीजन चाहिए, राइट। तो इनको ऑक्सीजन कहाँ से मिलती है? तो आप लिखोगे For water animals, for water animals oxygen is present in dissolved form, ठीक है। डिसॉल्व्ड फॉर्म, डिसॉल्व्ड मतलब होता है घुली हुई, ठीक है, घुली हुई होती है पानी के अंदर, मिक्स होती है पानी के अंदर ऑक्सीजन, उसी मिक्स हुई ऑक्सीजन को वो यूज़ करते हैं सांस लेने के लिए, ठीक है। तो कौन सा ऑर्गन यूज़ कर, करते हैं? These animals, these animals use, कौन सा ऑर्गन यूज करते हैं? यूज गिल्स, है ना, यूज गिल्स फॉर Respiration. सांस लेने के लिए कौन सा ऑर्गन यूज कर रहे हैं? These animal use gills for respiration. Clear? समझ में आया? अब गिल्स की क्यों यूज करते हैं, कैसे सांस लेते हैं, ठीक है, गिल्स के थ्रू पानी जाता है? नहीं। तो अब देखो, मैं यहाँ पे ड्रॉ कर रही हूँ फिश। सपोज ये गिल्स हैं इसके, यहीं पे होते हैं साइड्स में ही, ठीक है। जो गिल्स होते हैं उनके चारों तरफ ना ब्लड वेसल्स होती हैं। अब ब्लड वेसल्स क्या होती हैं? आपको ये नर्व्स दिखाई देती है ना हमारी, राइट? ये नर्व्स क्या है, इसमें ब्लड फ्लो कर रहा है ना, तो ये ब्लड वेसल्स हैं हमारी, ठीक है। वैसे ही फिश के अंदर भी ब्लड होता है ना, तो ब्लड वेसल्स होती हैं इसके चारों तरफ यहाँ पे, ठीक है। अब फिश क्या करेगी, यहाँ से पानी लेगी, वाटर लिया फिश ने, इस वाटर के साथ क्या गई, प्लस ऑक्सीजन O2, पानी के साथ साथ ऑक्सीजन भी गई ना इसके मुंह के अंदर, वो कहाँ जाएगी, सीधा इधर गिल्स के पास। कहाँ जाएगी, गिल्स के पास। ये वाला जो पानी जिसके अंदर ऑक्सीजन थी वो कहाँ गया, माउथ के बाद, माउथ से होता हुआ कहाँ गया, गिल्स के पास। अब जब गिल्स के पास गया तो गिल्स में से ऑक्सीजन चली गई ब्लड में, इसकी बॉडी के अंदर, ठीक है। और इसकी गिल्स के थ्रू वाटर वाटर और CO2 बाहर निकल गई। समझ में आया? इसने पानी पिया जिसमें ऑक्सीजन थी। वो पानी पीने के बाद सबसे पहले कहाँ गया? गिल्स के पास गया। तो गिल्स ने क्या काम किया? ऑक्सीजन को निकाला उस पानी में से और फिश की बॉडी में भेज दिया, ठीक है। और फिश की बॉडी में कार्बन डाइऑक्साइड थी पहले से, ठीक है। तो उस कार्बन डाइऑक्साइड को लिया गिल्स ने और जो पानी बचा हुआ था उस पानी के साथ बाहर निकाल दिया, ठीक है। तो इस तरह से फिश जो करती है वो Respiration करती है। तो आप लिखोगे गिल्स के बारे में, यहाँ पे लिखोगे gills are rich in blood vessels and help in gaseous exchange like O2 and CO2। इन दोनों गैस की अदला बदली करा देती है। जो पानी पिया उसमें से ऑक्सीजन निकाल के उसकी बॉडी में दे दिया फिश की, और फिश की बॉडी में से CO2 को लेके पानी के साथ बाहर निकाल दिया गिल्स के थ्रू। अब पानी माउथ के थ्रू बाहर नहीं निकला है, गिल्स के थ्रू बाहर निकला है जिसमें CO2 थी, ठीक है। समझ में आया? यहाँ से पानी एंटर होता है ऑक्सीजन बॉडी के अंदर और पानी CO2 को लेके बाहर, ठीक है। अब समझ में आ गया फिशेस एक्चुअली में कैसे Respiration करती हैं। गिल्स का क्या काम है यहाँ पे? तो गिल्स में क्या होता है, बहुत सारा ब्लड वेसल्स होती हैं जो गैसेस का एक्सचेंज करने में हेल्प करती हैं। गैशियस एक्सचेंज मतलब दो गैस हैं, ऑक्सीजन एंड कार्बन डाइऑक्साइड का एक्सचेंज करने में अदला बदली कर देती हैं, बॉडी से बाहर निकाल देती है CO2 को और बॉडी के अंदर भेज देती है ऑक्सीजन को, अदला बदली कर दी। क्लियर? क्लियर स्टूडेंट्स, समझ में आया गिल्स का? ओके, अब ये थे एनिमल्स की बात। अब आपने सुना होगा कि जो प्लांट्स होते हैं वो हमेशा क्या करते हैं, फोटोसिंथेसिस करते हैं, अपना खाना खुद बनाते हैं। तो जब अपना खाना खुद बनाते हैं प्लांट्स, तो वो क्या करते हैं, ऑक्सीजन बाहर देते हैं हमें और हमसे कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं। लेकिन Respiration में तो उल्टा हो रहा है ना, Respiration में तो सांस के अंदर ऑक्सीजन ले रहे हैं और कार्बन डाइऑक्साइड दे रहे हैं। प्लांट्स भी ऐसे करते हैं क्या? प्लांट्स भी कभी ऐसा करते हैं कि ऑक्सीजन चाहिए प्लांट्स को हमसे और फिर उल्टा उनको कार्बन डाइऑक्साइड दे रहे हैं वो हमें? हाँ, प्लांट्स भी Respiration करते हैं, उनको भी ऑक्सीजन चाहिए क्योंकि वो भी तो एक लिविंग ऑर्गेनिज्म है, उनको भी तो जिंदा रहने के लिए ऑक्सीजन चाहिए। तो प्लांट्स भी Respiration करते हैं, प्लांट्स भी सांस लेते हैं, प्लांट्स को भी ऑक्सीजन चाहिए, ठीक है। अब बताती हूँ कब चाहिए होती है। तो हेडिंग डालो यहाँ पे Respiration in plants.
हेडिंग डालो स्टूडेंट्स, Respiration in plants, ठीक है। तो आप लिखोगे यूजुअली आपका डे टाइम में, usually plants give oxygen and take CO2 and take CO2। Usually यानी कि ज़्यादातर प्लांट्स क्या करते हैं, ऑक्सीजन देते हैं हमें और हमसे कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं, ठीक है। तो usually plants gives oxygen and take CO2, but CO2 during process, during the process, process of photosynthesis, right? Photosynthesis के दौरान, but during night time, night time, during night time, रात के समय क्या करते हैं, प्लांट्स do Respiration, यानी कि they take oxygen and release CO2। लेकिन नाइट टाइम में क्या करेंगे, रात के टाइम में प्लांट्स Respiration करेंगे। Respiration मतलब ऑक्सीजन लेना और CO2 देना, ठीक है, यही करेंगे प्लांट्स, Respiration करेंगे, ठीक है, जिसकी वजह से उनकी, उनको भी तो एनर्जी चाहिए, तो Respiration होगा तभी तो जो उनकी, जो वो फूड बना रहे हैं दिन के टाइम में, उस फूड का ब्रेकडाउन कौन करेगा, ठीक है, ऑक्सीजन ही तो करेगी। उनको भी एनर्जी चाहिए ग्रो करने के लिए, आगे और नेक्स्ट डे फूड बनाने के लिए भी तो एनर्जी चाहिए। तो Respiration से क्या होगा, ऑक्सीजन जाएगी, फूड टूटेगा, एनर्जी निकलेगी, यही होता है Respiration मतलब ब्रेकडाउन ऑफ फूड, ठीक है। यानी कि ब्रीथ करेंगे ऑर्गेनिजम्स भी, ये प्लांट्स भी ब्रीथ करेंगे। तो आप लिखोगे यहाँ पे every part Every part independently independently do respiration. Independently मतलब खुद ब खुद, खुद से करेंगे हर एक पार्ट। अब हमारे अंदर क्या है, हमारे लंग्स हैं सिर्फ Respiration करने के लिए। कभी देखा है हमारे हैंड्स Respiration कर रहे हैं? अगर लंग्स काम नहीं कर रहे तो हमारा ब्रेन Respiration कर रहा है, हमारे लेग्स Respiration कर रहे हैं, हेड Respiration कर रहा है। नहीं, हमारे अंदर Respiration का काम सिर्फ किसको दिया गया है? लंग्स को। लेकिन प्लांट्स के अंदर हर एक पत्ती, हर एक लीफ, हर एक स्टेम, हर एक ब्रांच, हर एक रूट अपने लिए Respiration खुद करती है। एवरी पार्ट इंडिपेंडेंटली यानी कि खुद से Respiration करती है, do Respiration. सारे पार्ट्स खुद Respiration करते हैं, अपना अपना खुद करो, ठीक है। कितनी सारी पत्तियाँ होती हैं, ठीक है, तो सारी पत्तियाँ सब अपना अपना खुद करती हैं Respiration, ठीक है। Roots take oxygen present in soil space. मिट्टी के बीच में जो थोड़ी सी स्पेस बच जाते हैं ना, उसमें जो एयर फील्ड होती है, ऑक्सीजन फील्ड होती है, वहाँ से ऑक्सीजन ले लेती है। अब सॉइल को तो एनवायरनमेंट से मिल नहीं रही, रूट्स को तो एनवायरनमेंट से मिल नहीं रही ऑक्सीजन। रूट्स तो क्या है, नीचे है, ज़मीन में है, मिट्टी के अंदर है, तो उनको ऑक्सीजन कैसे मिलेगी? तो उनको ऑक्सीजन कहाँ से मिलती है? जो भी थोड़ी बहुत एयर जो होती है वो आपकी मिट्टी के अंदर प्रेजेंट होती है, उससे वो ऑक्सीजन ले लेती है, ठीक है। तभी हम देखा है ना, थोड़ा गुड़ाई करते हैं हम लोग, थोड़ी सी मिट्टी को खोदते हैं गमले में से या गार्डन में से, तो उससे क्या हो जाता है, सॉइल के अंदर हवा चली जाती है, जिसकी मदद से ऑक्सीजन क्या कर, ऑक्सीजन कहाँ ले लेते हैं, रूट्स ले लेती है उनको, ठीक है। तो ये सारा था Respiration के बारे में। Respiration अब तक आपको पता चल गया होगा कि ये बहुत ही ज़्यादा क्रूशियल इवेंट है, यानी कि क्रूशियल मतलब बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट, जो हर एक लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर होना ज़रूरी है, चाहे वो छोटे से कोई एनिमल्स हों, बड़े प्लांट्स हों, ट्रीज़ हों, ह्यूमन बींग्स हों, सारे एनिमल्स हों, सबके अंदर क्या होगा, Respiration वाला प्रोसेस ज़रूर होगा। फिर से एक बार बता देती हूँ, Respiration क्या होगा। Respiration से हमें ऑक्सीजन मिलेगी और यही ऑक्सीजन हम जो खाना खाते हैं उसको ब्रेक करके क्या करेगी, उससे एनर्जी निकालेगी, और उसी एनर्जी का इस्तेमाल करके हम इतनी सारी एक्टिविटीज़ परफॉर्म कर पाते हैं, खेलना, कूदना, पढ़ना, लिखना, सब चीज़ें, ठीक है। इवन सोना, फिर से सांस लेना, फूड का डाइजेस्ट होना, सोचना, खाली बैठे हैं बिल्कुल स्टिल, तब भी हमारी बॉडी से एनर्जी निकलती है। तो सब चीज़ों के लिए क्या चाहिए हमें, एनर्जी चाहिए, और उसके लिए क्या होना ज़रूरी है, Respiration.
ठीक है, Respiration. क्लियर स्टूडेंट्स, ये चैप्टर हो गया आपका फिनिश। अब आपको करने हैं क्वेश्चंस जैसे मैंने आपको बताए थे, स्टेप वाइज चलना है। तब तक के लिए stay safe, stay at home, bye bye.